रमश्कार साथियों कैसे वें आप सभी लोग तो साथियों outdated और post dated चेक यह क्या होते हैं बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं आपको simple सा बता दू हो outdated post dated चेक जो हैं दोनों ही अगर आप बैंक में लगाओगे आपका चेक Pounce हो जाएगा सबसे पहले दोस्तों post dated check सुन लिजे क्या होता है माल दीजे दोस्तों आज है 1 जुलाई 2021 और आपके पास check है 15 जुलाई या 4 जुलाई 2021 का यानि जो आज तारीक है उससे advance तारीक का जो भी आपके पास check होगा वो होता है post dated check अगर आपने bank में इसको लगा दिया आपके खाते में पैसे आने के लिए या खाते से पैसे जाने के लिए तो दोनों ही case में दोस्तों आपका check bounce हो जाएगा और आपके खाते से check bounce का charge भी दोस्तों कट जाएगा चाहे आपके खाते में पैसा आना है चाहे जाना है दोनों के इसमें दोस्तों आपका पैसा कटेगा अब दोस्तों एक और बात कर लेते हैं जो post dated check है जैसे मैंने बताया आज 1 जुलाई 2021 है और आपको चेक मिला 15 जुलाई 2021 का तो आपको 15 जुलाई या उसके 3 महीने बाद तक check की validity दोस्तों 3 महीने तक की होती है तो 15 जुलाई के बाद या 15 जुलाई को आप लगाएंगे तो आपका check clear हो जाएगा तो 3 महीने तक कभी भी इसको present करेंगे तो clear हो जाएगे और आपके हाते में बैसा आ जाएगा अब दोस्तों बात करते हैं outdated check की तो जैसे कि मैंने बताया किसी भी check की validity 3 महीने की होती है जैसे की दोस्तों मैंने बताया कि आज 1 जुलाई है तो किसी ने आपको आज से 3 महीने पहले भी check दिया है तो वो दोस्तों clear हो जाएगा लेकिन उससे जो ज़दा पुराना check होगा जैसे किसी दोस्तों आपका चेक है जिसकी वैलिडिटी यानि डेट टाइम निकल चुका है तीन महीने से ज्यादा वो हो जाएगा दोस्तों आपका आउट डेटीड चेक वो चेक दोस्तों आप कभी भी बैंक में लगाएंगे बाउंस ही होगा आपके खाते से चार्ज कटेगा कभी पै करना अगर आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करना मिलेंगा अगली वीडियो में धन्यवाद